So, आज के स्वीड़ मैं अपन बात करने वाले आईपेड व्यू के बारे में क्या है नॉर्मल व्यू, क्या है आईपेड व्यू, कमपेरिजन करने वाले अरे हाँ, वो बोलना तो भूली गया सो, हेलो गाईज, दिस वाइन एक स्राज के स्वीड़ में बात करने वाले आईपेड व्यू के बारे में जो की है थर्ड पर्सन प्रस्पेक्टिव कैमेरा व्यू, जो की 1.6 अपडेट में नया फीचर आया हुआ है बहुत सारे बंदों को यह पता नहीं है कि अपने मोबाल में भी आईपेड व्यू आया है और बहुत सारे बंदों को इसका दिक्कत है कि इसको यूज कैसे करना है इसको हम स्विच करें आईपेड व्यू पर या फिर ना करें ऐसे बहुत सारे डाउट से लोगों को सो यह सारे डाउट से पन क्लियर करने आले इस वीडियो में तो आपके पास ऐसा मतलब आपको कोई ऐसा डाउट है तो आप इस वीडियो को लास तक देखना है I'm sure कि आपका जो डाउट है वो क्लियर हो जाएगा आप clarity से समझ पावगेगी कि iPad वीपे switch करू या ना करू use करू या ना करू अगर still doubt रहता है तो आप comment कर सकते है वापे मैं answer कर दूँगा अभी तक चैनल पे नई और subscribe नहीं गया तो subscribe कर देना गंटों को भीवाल पे बहुत चारा प्यार देना already कर चुके हो तो all good लाइक कर देना इस रोगा टार्गेट अपने रखाया है 600 लाइक का जो कि है ठीक टा के आप easily करवा सकते हो easily करवा दो पता है मेरे को क्योंकि आपने करवा दिया अभी तक तो 600 जब जब बार में ने बोला है तो अभी without wasting any more time बढ़ते points की तरफ इस पॉंट में बात करने वाले कि जो नया फीचर है जो कि 1.6 अपडेट में आया हुआ अपने पास basic settings में कहां पर देखने को मिलता है और अगर आपको still basic settings में कौन-कौन से नय फीचर आये 1.6 update के बाद यह नहीं पता है और आपको जानना है तो आप आई बटन वाली वीडियो पे क्लिक करके easily देख सकते हो तो अब बढ़ते points के तरफ तो आपको settings में आना है basic settings में नीचे scroll down करना है वहाँ पे scroll down करने के बाद आपको यहाँ पे क्लियरली दिख रहा होगा 3rd person perspective camera view मतलब DPP camera view मतलब जो हम नॉर्मली खिलते है तो अगर आपने इसको 90 कर दिया तो आपका यह easily iPad view हो जाएगा और इसके advantages कहा है आपको क्या करना है यह भी discuss करने वाज़े next point में तो सबसे पहले आपको अगर इसमें difference नहीं दिख रहे है नॉ आपको समझ में आ चुका होगा कि हमें यह feature कहा देखने मिलता है और इसका use क्या है मतलब इसका difference क्या है इससे और नॉर्मल व्यू में तो अब बात करते है second point की तरफ तो इस point में पुन बात करते advantages and disadvantages तो सबसे पहले यह समझ लो कि आप Android पे खेल रहे हूँ मतलब normal view पे और अगर आपने iPad खरिद लिया iPad पे आप iPad view पे खेलने लगे तो आपको directly जैसे आप Android पे Android view मतलब normal view पे खेलते थे वेसे आप iPad view पे नहीं खेल पाओगे मतलब आप iPad पे नहीं खेल पाओगे आपको starting से practice करना पड़ेगा तो दिक्कत कहा प्याता है ये भी बात करते हैं disadvantage क्या इसका कि जैसे आप इसको full करोगे 90 95 कुछ है highest limit वो मेरे को नहीं पता आप जैसे iPad view फूल कर दोगे iPad view आ जाएगा देन आपका crosshair में चोक होने आले मतलब crosshair के जो functions होत वहले और आपको पहले से मतलब starting से practice करना पड़ेगा वाट आइनो गाइज कि आपका reaction यही है लेकिन क्या ही कर सकते अभी यह reality है आप phone में खेल रहे हो कोई आपको iPad थामा दे और आप iPad पे खेलने लोगे तो जैसे आप phone पे खेलते थे जिस accuracy के साथ जैसे आप बंदे पहल करने पड़ेगी लेकिन आपको जो क्रॉसर के जो मैंने function बताए उसकी आपको practice करने पड़ेगी तो अब बात करते लास्ट पॉंड की तरफ यह मेरा था advantage and disadvantage तो उसमें हम बात करेंगे कि suggestion क्या है मैं क्या मतलब last suggestion क्या आपको क्या करना चाहिए switch करना है या नहीं आजा तो यहाँ पे दो possibilities है एक है कि आप अभी आप normal view पे खेल रहे हो phone में तो उसमें अगर आप satisfied हो आपके gameplay से आपके skills से आप easily बंदों को पेल पा रहे हो आप confidence बढ़ चुका है आप confidence से confidently आप easily बंदों को पेल पा रहे हो satisfied हो मतलब आपके gameplay से यह हो गई first possibility और दूसरी possibility कि आपको मतलब confidence है अच्छा वगेरा सब कुझ है तो switch मत करो क्योंकि वहाँ पे जाने के बाद आपको फिर से practice करना पड़ेगा और starting में आप खेलोगे TDM से वगेर iPad view करके तो demotivate तो होने यह वाले हो क्योंकि बैटे गई नहीं मतलब गोले लगेगी नहीं चोक बहुत सारी होने आ आना ही है और phone में आप unsatisfied हो मतलब आप नहीं खेल पाते हो phone में अच्छे से skills नहीं है तो आप वहाँ पे जाके नई शुरुवात कर सकते हो नए से practice कर सकते हो अगर आपको चाहिए तो मैं easily crosshair के मतलब crosshair को जो मैंने functions बताए जो की चोक होने वाले iPad में जाके तो मैं cover कर आपने skills या फिर आप कैसे नए से शुरुवात करके easily आप next level जा सकते हो iPad में मतलब iPad का आपको satisfaction भी मिलेगा कि मैंने iPad स्विच किया आपको advantage भी मिलेगा view का आपने starting से शुरू किया मतलब आप mastery भी कर चुके होंगे मतलब overall advantage है अगर आप मेरे series को follow करते मतलब करते हो तो I hope क आपको समझ में आ चुका होगा मेरे को पता नहीं कि आपको समझ में आया है कि नहीं समझ में आ चुका होगा तो all good नहीं आया है तो comment करना समझा दूँगा फिर से comment में सब्सक्राइब ने कहा है तो अभी तक तो subscribe कर दो घंटे का भी वाल भी बाद सरा प्यार देना like करना ह तक है 600 लाइक का यहां तक स्टिल देख रहे हो मतलब पसंद आ चुका है तो भूलना मत लाइक करना और क्या है और कुछ ने और मिलते अगली वड़ो में तब तक के लिए बबाई और इंस्ट्राइम पर फॉलो करना मत भूलना कुछ भी बाई करना है तो comment कर देना या फि फिर मेरे gear में से कुछ बाई करना है तो आप easily भाई कर सकते हो मिलते अगली वड़ो में तब तक के लिए बबाई